हेलो, कैसे हैं आप? मैं हूं विकास और मैं हूं फिर से आपके साथ Jaago Bharat भागो में। नया एपिसोड और नई बात, लेकिन सिद्धांत वही पुराना। डिमिस्टिफाई करेंगे आपके इश्यूज और आपको हेल्प करेंगे बेटर रन करने में, आपको हेल्प करेंगे आपका फिटनेस गोल अचीव करने में। आज का जो टॉपिक है वो काफ़ी पॉपुलर टॉपिक है रनर्स में, स्पेसिफिकली बिगिनर्स में, और वो है कि क्रैम्प क्यों आता है। आपने देखा होगा कभी भागते भागते एक पर्टिकुलर जगह पे आप देखोगे मसल्स कहीं अंदर चली जाती हैं, आपको लगेगा अरे पूरा पैर टेढ़ा हो गया। कभी एब्डोमेन में आप देखोगे एक साइड में थोड़ा सा अंदर घुस जाता है एट्सेट्रा। कभी आप देखोगे आप ज़्यादा वेट उठा रहे हो तो आपके बाइसेप्स की मसल्स, आप देखो चेस्ट प्रेस कर रहे हो, कभी कभी चेस्ट की मसल्स भी इवन कॉन्ट्रैक्ट करती हैं बहुत ज़्यादा और उससे क्रैम्प होता है। तो क्रैम्प क्या होता है पहले ये जानते हैं। क्रैम्प जनरली एक कंडीशन होती है जब आपकी जो मसल्स होती हैं उनका जब ओवर कॉन्ट्रैक्शन होता है, मतलब जितना ज़रूरत है उससे थोड़ा ज़्यादा अगर उनको प्रेस किया जाए, ज़्यादा कॉन्ट्रैक्ट किया जाए, तब उस टाइम पे क्रैम्प की सिचुएशन आ सकती है। क्रैम्प के बहुत सारे रीजंस हैं और मैं उनके बारे में कुछ बात करूंगा, लेकिन ये समझते हैं कि पहले ये देखते हैं जो मैंने डेफिनेशन बताई कि कोई भी मसल हो, अगर उसको आप कॉन्ट्रैक्ट कर रहे हो और अगर आप ओवर कॉन्ट्रैक्ट करते हो तो कभी ऐसा होता है कि वो मसल वहाँ पे अंदर एक जगह पे चली जाती है एट्सेट्रा, उसे क्रैम्प की कंडीशन बोलते हैं। और क्रैम्प की कंडीशन इसके डेफिनेशन में ही छुपी हुई है कि उसका रीज़न क्या है, राइट। किसी भी चीज़ को आप ज़्यादा प्रेस कर रहे हो, बहुत ज़्यादा प्रेस कर रहे हो, उसकी वजह से ओवर कॉन्ट्रैक्शन की वजह से सिचुएशन क्रिएट कर हो रही है, राइट। इसका मतलब ये भी है कि आप किसी चीज़ को ओवरडू कर रहे हो। एग्जैक्टली दिस, यही इसका आपका मूल मंत्र है पूरे कॉन्वर्सेशन का। अब जो भी कुछ कर रहे हैं, जब उसको आप ज़रूरत से ज़्यादा करते हैं, इससे ज़्यादा करते हैं जितना आपकी बॉडी ले सकती है, तब कॉन्ट्रैक्शन, ओवर कॉन्ट्रैक्शन जो होता है उससे आपको ये सिचुएशन क्रिएट हो सकती है, ठीक है। उसके कुछ प्राइमरी रीजंस हैं। कोई भी मसल जब हम कंटिन्यूसली वर्कआउट कर रहे हैं उसकी वजह से वो टायर्ड हो जाती हैं, जब उनकी रिकवरी नहीं हो पाती है। कभी आपने देखा होगा कि जैसे आपकी काफ्स हैं, एक पॉइंट के बाद आपको लगेगा यार आपकी काफ्स बहुत दर्द कर रही हैं, या आपने काफ़ी दिनों तक, काफ़ी हफ्तों तक रन किया, एक पर्टिकुलर डे पे आपको लगेगा कि अच्छा एक जगह पे स्टैबिंग पेन या फिर ज़्यादा पेन हो रहा है जहाँ पे आपको क्रैम्प जैसा हो रहा है, और उसके बाद आप नहीं मूव कर सकते, आपको रुकना पड़ता है, आपको रुक के वहाँ पे मसाज करना पड़ता है एट्सेट्रा, तब वहाँ पे थोड़ा आराम होता है।
बेसिकली आपकी बॉडी कह रही है रुक जाओ भाई, अभी आगे नहीं जा सकते, मतलब आप ओवर ट्रेन कर रहे हो, ठीक है। या फिर ये भी हो सकता है आप ट्रेन ठीक कर रहे हो लेकिन वो जो मसल्स हैं जो ज़्यादा कॉन्ट्रैक्ट कर रही हैं वहाँ पे ज़्यादा लोड पड़ रहा है और वहाँ पे फटीग ज़्यादा क्रिएट हो रहा है, मतलब वो टायर्ड ज़्यादा हो रही हैं। कुछ कुछ मसल्स आपकी बॉडी की ऐसी हैं जो आपके बायोमैकेनिक्स की वजह से ज़्यादा कॉन्ट्रैक्ट होती हैं और उसकी वजह से फटीग सिचुएशन क्रिएट होती है और उसकी वजह से आपको क्रैम्प होता है। फॉर एग्जांपल, अगर आप बायोमैकेनिकली बहुत स्ट्रांग नहीं हो और आप बहुत ज़्यादा वर्कआउट कर रहे हो, रनिंग स्पेसिफिकली जब हम बात कर रहे हैं, हमने बताया है कि रनिंग इम्पैक्ट एक्सरसाइज है, रनिंग से लोड आपकी बॉडी पे काफ़ी पड़ता है। अगर आप अपनी बॉडी के नज़दीक, सेंटर ऑफ ग्रेविटी के नज़दीक लैंड नहीं करते हो, लंबे स्टेप्स आप ले रहे हैं और ज़्यादा तेज़ भाग रहे हैं, उससे क्या होगा, जो वेट डिस्ट्रीब्यूशन है, जो इम्पैक्ट डिस्ट्रीब्यूशन है, जब आप लैंड करते हो वो आपके फुट से आपके काफ्स की तरफ ज़्यादा जल्दी से आएगा और ज़्यादा आएगा, बिकॉज आपके जो फीट हैं वो स्ट्रांग नहीं हैं और दूसरा आप बायोमैकेनिकली बहुत स्ट्रांग नहीं हो, उसकी वजह से जो डिफरेंट मसल्स हैं आपके लेग्स की, वो फीट से लेग्स की तरफ जब जाते हैं वहाँ पे प्रेशर ज़्यादा पड़ता है और उसकी वजह से ये होता है कि वो एक पीरियड के बाद थक जाती हैं। आपने देखा होगा कि आपको क्रैम्प तुरंत नहीं आता है, आपने बस रन शुरू किया और तुरंत बहुत जल्दी क्रैम्प नहीं आ जाता है। अगर तुरंत आ रहा है वो इसकी वजह से भी हो सकता है कि आपने प्रॉपरली वार्म अप नहीं किया है, तो आपकी आपकी बॉडी अभी रेडी नहीं है और उसकी वजह से एक मसल में खिंचाव आ गया। जनरली ये होता है, आप मैराथन अगर भाग रहे हैं या लॉन्ग रन कर रहे हैं, उसमें latter part of the run में ये होता है और उस टाइम पे जब आ रहा है वो इसलिए है कि आपकी बॉडी में over period of time, over period of weeks and months fatigue build हो चुका है, फटीग अक्यूमुलेट हो चुका है, रिकवरी न्यूट्रिशनली और स्लीप से आपकी नहीं हो पाई है या फिर आप ट्रेन ज़्यादा कर रहे हो और उसकी वजह से ये होता है कि आपकी बॉडी फाइनली बोलती है अब रुक जाओ भाई। सम एंड सब्सटेंस उसका यही है। उससे निजात पाने के कुछ तरीके हैं और आपने देखा होगा जो हमने फंक्शंस बताए, जो सिम्टम्स बताए, उससे ही आपको निजात पाने के तरीके भी समझ में आए होंगे। लेकिन मैं कुछ चीज़ें बताता हूँ। एक दो चीज़ें तो ये हैं कि आपकी जिस मसल्स में आपको फटीग हो रहा है ज़्यादा, जहाँ पे cramps आ रहे हैं, आप उन मसल्स को स्ट्रॉन्ग करो। लेकिन उसका दूसरा भी एक रीज़न है, ये भी हो सकता है कि अगर आप ट्रेन करते रहोगे ओवर पीरियड ऑफ टाइम वो मसल स्ट्रांग हो जाएंगी और फिर आपको क्रैम्प आना बंद हो जाएगा। लेकिन जब तक आप उस सिचुएशन में नहीं पहुंचते हो, लेकिन जब तक आप उस सिचुएशन में नहीं पहुंचते हो तब तक आपको ये करना है कि आप स्लो डाउन कर सकते हैं। अगर आपने देखा कि आपके पर्टिकुलर बॉडी पार्ट में, पर्टिकुलर मसल्स में क्रैम्प आ रहा है, उसका रीज़न समझने का ट्राई करते हैं। फॉर एग्जांपल, अगर आपके काफ्स में क्रैम्प आ रहा है तो ये ये ट्रू है कि आप ओवर ट्रेन कर रहे हो, ये ट्रू है कि आप बायोमैकेनिकली इतने स्ट्रांग नहीं हो। इसके लिए आपको क्या करना है कि आपको बेसिक्स पे वापस जाना है। फीट को स्ट्रॉन्ग करने का आप ट्राई कर सकते हैं, for example towel exercise etcetera online आप चेक करेंगे आपको मिल जाएगा, क्योंकि फीट में इतनी मसल्स होती हैं, अगर आप उनको अच्छे से स्ट्रेंथन करोगे और राइट पेयर ऑफ आप शूज़ पहनोगे, अपनी बॉडी की सेंटर ऑफ ग्रेविटी के आसपास आप लैंड करोगे, अगर ज़्यादा लंबे स्टेप्स नहीं लोगे, मीनिंग आपके केडेंस 180 के आसपास होंगे जो जनरली ऑप्टिमल माना जाता है, तो हाई चांसेस आपके जो आपके जो काफ्स हैं उस पर स्ट्रेन कम पड़ेगा, वो उतना फटीग नहीं होंगी, और वो उतना फटीग नहीं होंगी तो आपको उतना क्रैम्प नहीं आएगा। दूसरी चीज़ आपको ये करना है कि you have to maybe back off a bit, थोड़ा सा आप ट्राई करिए कि आप रेस्ट करने का ट्राई करिए, मसाजेस लीजिए जिससे थोड़ा सा जो स्टिफनेस है वो कम हो। उसके साथ साथ आपको ये भी देखना है कि न्यूट्रिशनल डिफिशिएंसी तो नहीं है आपको। आप sodium deficiency, vitamin D etcetera आप चेक कर सकते हैं, इलेक्ट्रोलाइट्स का आ, आप चेक कर सकते हैं कि आप इलेक्ट्रोलाइट्स वर्कआउट करते टाइम स्पेशली लॉन्ग रन्स में आप सफिशिएंट इलेक्ट्रोलाइट्स ले रहे हैं कि नहीं ले रहे हैं, क्योंकि न्यूट्रिशनल डेफिशिएंसी होने की वजह से भी आपको cramps आ सकते हैं। ऊपर बढ़ते हैं कि बॉडी पार्ट्स में, बॉडी मसल्स में अगर लोअर एक्सट्रीमिटीज़ में आपको इतना cramps नहीं आ रहे हैं, और अगर आपकी अपर एक्सट्रीमिटीज़ में है, फॉर एग्जांपल आपको अगर साइड स्टिच हो रहा है या फिर आपको एक लेफ्ट या राइट साइड में क्रैम्प आ रहा है, तो उसके एक या दो रीजंस हो सकते हैं। ऑफ कोर्स इसके बहुत सारे काफ़ी स्मॉलर नुआंसेस हैं, बट मैं उनमें नहीं जाऊंगा, मेजॉरिटी कवर हो जाता है इन पॉइंट्स में। वन इज़ कि आप दौड़ते दौड़ते कुछ फ्यूल अपने आप को कर रहे हैं, हाइड्रेट कर रहे हैं, कुछ ऐसा खाना खा रहे हैं आप दौड़ते टाइम पे, आपने खाने के, आपने दौड़ने के पहले ऐसा कुछ खाया है जिसमें फाइबर ज़्यादा हो या फिर फैट हो या फिर प्रोटीन हो जो डाइजेस्ट नहीं हुआ है, और उसकी वजह से आपकी वर्किंग मसल्स जो हैं उनको इतना फ्यूल नहीं मिल पा रहा है, बिकॉज जो ब्लड है वो आपके अभी गट में अवेलेबल है to break down the food that you have consumed. उसकी वजह से ये हो सकता है कि आपको क्रैम्प आना शुरू हो, ऑक्सीजन कम आपको जब मिल रही है वर्किंग मसल्स में, तब वहाँ पे साइड स्टिच या क्रैम्प आना शुरू हो सकता है। बट मोर इम्पॉर्टेंटली आपको ये देखना, जब आप दौड़ रहे हो, अगर आपकी कोर स्ट्रांग नहीं है, अगर आपकी बैक स्ट्रांग नहीं है, पॉस्चर रिलेटेड कोई इम्बैलेंस या इश्यू है, उसकी वजह से आप देखोगे आपको अपर एक्सट्रीमिटी में आपको क्रैम्प आ सकता है। कभी आपने देखा है कि आप एक साइड में कहीं झुक रहे हैं तो एक जगह पे कैच आता है या फिर क्रैम्प आ जाता है, उसका भी रीज़न ये है कि वो मसल्स वर्कड आउट नहीं है और आपको बहुत जल्दी वहाँ डॉम्स भी आ सकता है एटसेट्रा। तो अगर ऐसी सिचुएशन है तो आपको अपना अपर बॉडी को स्ट्रेंथन करना होगा, आपको अपनी लोअर बैक, आपके ग्लूट्स, ग्लूटियल मसल्स, आपको अपने कोर, पूरे कोर को स्ट्रेंथन करना होगा। और एक्चुअली आप सिर्फ कोर को स्ट्रेंथन नहीं कर सकते, आपको पूरी बॉडी को स्ट्रेंथन करना होता है। जैसे आप अगर डेडलिफ्ट कर रहे हो तो लोअर बैक और आपके एब्स दोनों पे पॉजिटिवली इम्पैक्ट होता है। ऐसा नहीं होता कि आप सिर्फ आइसोलेट करके कोर को आप क्रंचेस करके सिर्फ कर लो और उससे हो जाएगा, ऐसा नहीं है। You have to evolve as a holistic athlete, but उसको करने के लिए आपको ध्यान देना है कि जो भी मसल्स आपकी इम्पैक्टेड हैं उसको आपको ट्रेन करना पड़ेगा। बट ये भी ज़रूरी है कि उसको ट्रेन करने के लिए आपको पूरी बॉडी की एक्सरसाइज करनी पड़ेगी। मतलब अगर आपको साइड स्टिच आ रहा है तो सिर्फ आप साइड क्रंचेस नहीं कर सकते, फिर आपको दूसरी तरफ कहीं स्टिच आने लगेगा, राइट। आपको ये देखना है कि आपकी पूरी बॉडी का स्ट्रक्चर, पॉस्चर, वो जो बैलेंस है वो कैसे बना रहेगा। I know I covered a lot इस टॉपिक में, बट ये टॉपिक ऐसा है कि अगर आप इसको ध्यान से समझने का कोशिश करेंगे तो आप देखेंगे जनरली फूड रिलेटेड इश्यूज हो सकते हैं। तो अगर फूड रिलेटेड इशू है, आप वो किसी वर्कआउट स्पेशली फास्ट या लॉन्ग वर्कआउट के पहले आप प्रोटीन और फैट रिच या फाइबर रिच आप फूड कंजम्पशन मत करिए, सिंपल कार्बोहाइड्रेट आप खा सकते हैं। अगर वो आपको लगता है ब्रीदिंग रिलेटेड इशू की वजह से है तो आप डीप ब्रेथ का एक्सरसाइज करना शुरू कर सकते हैं, that's lot easier. Third, अगर आपको लग रहा है बायोमैकेनिकल इशू है तब डेफिनेटली आपको बायोमैकेनिकली स्ट्रांग बनना होगा, जिसके लिए मैंने स्मॉल स्मॉल पॉइंट्स बताए। और फोर्थ, अगर आपको लगता है मसल्स आपकी वीक हैं जिनकी वजह से इश्यूज आ रहे हैं, तो उसके लिए आपको आपकी मसल्स और मस्कुलेचर को स्ट्रेंथन करना पड़ेगा, जिससे overall you will run faster and cramp free. आज के लिए इतना ही, मैं मिलूंगा आपसे फिर। Good bye.